इमली फेम सुंबुल तौकीर इन दिनों सल्मान खान के पॉपुलर रियाल्टी शो बिग बॉस 16 में नजर आ रही हैं सुंबुल जब से शो में आई हैं तभी से काफी सुर्ख्यों में हैं हलाकि उनके सुर्ख्यों में रहने की वज़ा काफी अजीब रही उनका नाम अपने से 20 साल बड़े शालीन भनोट के साथ जोड़ा जा रहा था सुंबुल और शालीन एक दूसरे को अच्छा दोस्त मानते थे लेकिन घरवालों ने उनकी नस्दीकियों को गलत समझ लिया था बाद में सुंबुल के पिता ने इसको लेकर शालीन को फटकार भी लगाई थी सुंबुल हैरान थी जब उन्हें ये बात पता चली इसके बाद उन्होंने सभी को ये चीज क्लियर की कि शालीन और उनके बीच ऐसा कुछ भी नहीं है अब बिग बॉस की लाइफ फीड में दिखाया गया है कि सुंबुल तौकीर अपने खास दोस्त को मिस कर रही है सुंबुल तौकीर गाडन एरिया में टीना दत्ता के साथ बैठी होती है और इस दोरान सुम्बुल टीना से इशारो इशारो में अपने खास दोस्त का जिक्र करती हैं और कहती हैं कि उन्हें दोस्त की बहुत याद आ रही है सुम्बुल बेशक बिग बॉस के घर में अकेला फिल कर रही हूँ लेकिन घर में दिल ही दिल में वो फहमान खान को मिस कर रही है टीना यहां सुम्बुल से पूचती हैं कि आप हर हफते मिलते हूँ जिसका जवाब देते हुए सुम्बुल कहती हैं कि वो तो अल्मोस्ट हर दिन मिलती हैं बिग बॉस के घर में शालीन टीना को पसंद करते हैं लेकिन घर के अंदर कहा जा रहा है कि सुम्बुल के मन में शालीन को लेकर फेलिंग्स है आपको बता दे कि बीते एपिसोड में सुम्बुल फेहमान संग अपने रिष्टे को कनफम भी कर चुकी हैं पॉपुलर रियाल्टी शो इमली में इमली और आर्यन का करदार निभा कर सुम्बुल तौकीर खान और फेहमान खान लाखो दिलों की धड़कन बन गए थे उनकी जोड़ी को लोगों ने खूब पसंद किया था फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहिए One India हिंदी के साथ